नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप जो सारे कैंडिडेट्स, जो भी स्टूडेंट्स CGPDTM exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फ्यूचर में करना चाहते हैं, उन सब के लिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ है और ये ग्रेट न्यूज़ है। ये क्या है कि आपका कल यानी कि थर्टीन्थ अक्टूबर 2023 को नेशनल आईपी कॉन्फ्रेंस हुआ था, जिसमें कि हमारे commerce minister mister Piyush Goyal ji ने ये अनाउंस किया है कि जो हम मैन पावर है उसको डबल करने जा रहे हैं। मतलब कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग हायर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा रिक्रूटमेंट करेंगे। और कितना करेंगे तो उन्होंने जो एग्जैक्ट नंबर ऑफ फिगर्स बोला है वो बोला है 900, 900 लोगों को ये हायर करने जा रहे हैं। आपके सामने ये आर्टिकल है द इकोनॉमिक टाइम्स का, कल का न्यूज़ है, आप इसमें देख सकते हैं। यहाँ पर टाइटल है India to double man power to process IP application. देखिए अब ये क्यों बढ़ाया जा रहा है, ऑब्वियस है आपके पेटेंट के एप्लीकेशन, ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन या फिर कॉपीराइट के रजिस्ट्रेशन बहुत सारे डेली डेली बढ़ते जा रहे हैं। बहुत सारे लोग अपनी हर चीज़ का पेटेंट कराना चाहते हैं, कोई कॉपीराइट कराना चाहता है, कोई ट्रेडमार्क रजिस्टर कराना चाहता है, तो बहुत सारे एप्लीकेशंस आ रहे हैं। अभी जितने उनके पास एप्लीकेशंस आ रहे हैं उसका अप्रूवल देने में उनको टाइम लगता है, क्योंकि अभी हमारे पास उतने आ, आपके कंट्रोलर या फिर आप बोल सकते हैं पेटेंट ऑफिसर्स अभी उतने नहीं हैं जितने उनको रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो इस वजह से क्या होता है, अप्रूवल में डिले होता है। लेकिन अभी उन्होंने अनाउंस कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, India's commerce and industry minister Piyush Goyal has announced plans to double man power for processing intellectual property applications in order to streamline the process and increase transparency. और यहाँ पर बोला गया the Indian Patent Office will hire an additional 900 people to handle the growing number of IP applications. मतलब आप समझ सकते हैं 900 लोगों को ये हायर करने जा रहे हैं। और देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, commerce and industry minister Piyush Goyal Friday said that man power will be doubled for processing intellectual property applications at the National Intellectual Property Conference. ये कल हुआ था। He said that government's focus is to root out frivolous pre-grant opposition and suggested if criminal proceedings can be initiated against such people. क्योंकि देखिए क्या होता है, बहुत सारे लोग गलत तरीके से रजिस्टर, रजिस्ट्रेशन कराने की कोशिश करते हैं, तो उनके लिए भी उन्होंने बोला है कि एक ऐसा प्रोसेस होना चाहिए जिसमें कि इनके अगेंस्ट हम कुछ एक्शन ले सकें। इसके साथ साथ ये भी बोला गया है कि we are doubling the man power in our IP ecosystem, we will have much more examiners and joint controllers so that we can give in a time bound manner all approvals. मतलब कि आप देख सकते हैं एग्जामिनर, जॉइंट कंट्रोलर सबको अपॉइंट किया जाएगा। तो पेटेंट ऑफिसर, patent examiner, इनका भी वैकेंसी आने वाला है। अभी ये देखिए कब तक आने वाला है इसके बारे में कुछ नहीं पता है, ना भी हम आपको ऐसा सच बताने वाले हैं। लेकिन हाँ, अगर आप इसकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं फ्यूचर में तो फिर आपके लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि उन्होंने बोल दिया है। और देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है, एट द सेम इवेंट, इसी इवेंट में जो ये नेशनल आईपी आपका कॉन्फ्रेंस हुआ था, department of promotion of industry and internal trade DPIIT के जो सेक्रेटरी हैं मिस्टर राजेश कुमार सिंह, इन्होंने भी बोला है Indian Patent Office will hire 900 more people to enhance manpower for processing the increasing number of intellectual property applications. Patent filing has increased 10 times as compare to 2016। तो आप देख सकते हैं 2016 के कंपैरिजन में यहाँ पर देखिए पेटेंट जो है वो कितना 10 गुना बढ़ चुका है और ट्रेडमार्क एप्लीकेशन 6 टाइम्स, 6 गुना पेटेंट एप्लीकेशन, सॉरी आपका ट्रेडमार्क एप्लीकेशन और 10 गुना आपका पेटेंट एप्लीकेशन के लिए रजिस्ट्रेशन आने लगे हैं एज़ कंपेयर टू 2016। तो अब ऑब्वियस सी बात है कि उनको अप्रूवल टाइम पे देना, जब अप्रूवल टाइम पे देंगे, कैसे देंगे, जब जल्दी से जल्दी प्रोसेस हो पाएगा। तो इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हायर करना होगा, जो कि ऑलरेडी इन्होंने यहाँ पर बोल दिया है कि हम 900 पीपल को, 900 एक अच्छा खासा वैकेंसी होता है, बहुत वैकेंसी है, और इतनी वैकेंसीज इन्होंने बोला है कि एडिशनल 900 लोगों को हम हायर करेंगे। तो 900 वैकेंसीज ये जो है निकालने वाले हैं। अब ये कब तक आएगा अभी इसके बारे में ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, जब नया अपडेट आएगा तब हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। अभी सिर्फ आपको ये इन्फॉर्म करना था कि जो भी स्टूडेंट्स, जो भी कैंडिडेट्स इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं या फ्यूचर में करना चाहते हैं, उनके लिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ है। आप जा करके देखिए किस तरह का ये जॉब है, एक रेपुटेड जॉब है, बहुत अच्छा जॉब है, ग्रुप ए का जॉब है, गेस्टेड ऑफिसर का आपका जॉब है और इसके साथ साथ एक रेपुटेड जॉब है। और कुछ और चीज़ें हैं जो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ। पहली चीज़ तो ये क्या है कि एज सच कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं है इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना। दो फेज़ में एग्ज़ाम होता है, प्रीलिम्स में और मेंस में। क्या इसका एग्जामिनेशन पैटर्न होता है हम आपको समझा देते हैं, ताकि आगे अगर आप फ्यूचर में प्रिपरेशन करना चाहें तो कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं आपके सामने इसका CGPDTM का एग्जामिनेशन पैटर्न है। दो फेज़ में एग्ज़ाम होता है, प्रीलिम्स होता है और इसके बाद आपका मेंस एग्ज़ाम होता है। अलग-अलग स्ट्रीम में आपका मेंस एग्जाम होता है, अलग-अलग स्ट्रीम में वैकेंसीज आती हैं। केमिस्ट्री हो गया आपका, फिजिक्स होगा हो गया, बायोटेक्नोलॉजी हो गया, माइक्रोबायोलॉजी हो गया, फूड टेक्नोलॉजी हो गया, इनमें सब में आपकी वैकेंसीज आती हैं, ठीक है, अलग-अलग डिपार्टमेंट में। तो जो प्रीलिम्स रहता है ये कॉमन रहता है, सभी के लिए पेपर कॉमन रहता है। जो मेंस रहता है उसमें प्रीलिम्स के कुछ सब्जेक्ट्स रहते हैं और इसके साथ-साथ आपका जो आपका सब्जेक्ट रहता है, सपोज फिजिक्स है तो फिजिक्स के क्वेश्चन रहेंगे, केमिस्ट्री है तो केमिस्ट्री, ये आगे हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या है, जो आपका प्रीलिम्स रहता है यहाँ पर आपका टोटल 150 आपके क्वेश्चन होते हैं, 150 मार्क्स के, ठीक है, और पेपर का ड्यूरेशन रहता है 2 आवर्स, ठीक। अब देखिए यहाँ पर क्या है, न्यूमेरिकल एबिलिटी 30 मार्क्स का, रीजनिंग 30 मार्क्स का, इंग्लिश 15 मार्क्स का, जनरल साइंस 30 मार्क्स का, जीके और करंट अफेयर्स 30 मार्क्स का, और IP, IP legislation in India, intellectual property से रिलेटेड कई सारे इसमें आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पेटेंट एक्ट हो गया आपका, कॉपीराइट हो, एक्ट हो गया, ट्रेडमार्क एक्ट हो गया, ये जितना पूरा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, जितने भी इसके टाइप्स होते हैं, जितने भी कैटेगरीज होते हैं, इन सब का पूरा आपका एक ये सेक्शन है जिसमें आपके 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो टोटल 150 क्वेश्चंस आपके होते हैं और ये 150 मार्क्स का होता है और जो ड्यूरेशन रहता है ये आपका पेपर रहता है 2 आवर्स का। ये होता है हमारा इसका प्रीलिम्स का आपका क्या बोलते हैं पैटर्न।
प्रीलिम्स रहता है, मेंस रहता है और उसके बाद आपका इंटरव्यू रहता है। ठीक है, प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू। तो ये प्रीलिम्स का पैटर्न है। मेंस का पैटर्न देखिए, मेंस में आपका क्या आ जाता है, यहाँ पे आपका elementary mathematics, reasoning aptitude, English language, general knowledge और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, यानी कि ये जो आपके हैं टोटल हंड्रेड मार्क्स का हो जाता है। तो पेपर वन, ये पूरा आपका पेपर वन होता है। पेपर वन ये पूरा पेपर एक ही साथ होता है आपका, अलग-अलग नहीं होता। ये पेपर वन है और ये आपका जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये होता है आपका पेपर टू। ठीक है, देखिए मेंस एग्जाम में बोला गया है there are two papers, paper one and paper two. Mains exam will be conducted in offline. जो आपका प्रीलिम्स रहता है वो ऑनलाइन पेपर होता है, प्रीलिम्स आपका ऑनलाइन एग्जाम होता है। ठीक है, मेंस आपका ऑफलाइन होता है, मेंस ऑफलाइन होता है। और यहाँ पर देखिए जो पेपर वन होता है ये ओ एम आर बेस्ड होता है, ऑफलाइन पेपर होता है, ओ एम आर शीट दी जाएगी आपको, उसको फिल करना होगा। पेपर टू जो होता है ये आपका डिस्क्रिप्टिव होता है, पेपर टू आपका डिस्क्रिप्टिव होता है। टोटल मार्क्स होते हैं इसके फोर हंड्रेड मार्क्स। ठीक है, वन फिफ्टी मार्क्स का प्रीलिम्स और उसके बाद आपका ये मेंस एग्जाम, ये फोर हंड्रेड मार्क्स का होता है। ये आपका इसका एग्जामिनेशन पैटर्न रहता है। तो अभी अगर आप फ्यूचर में इसकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं, इसके लिए एलिजिबल हैं, तो आप इसकी प्रिपरेशन अपनी चालू कर सकते हैं। एक बहुत अच्छा जॉब है, बहुत ही रेपुटेड और बहुत अच्छा जॉब है और इसके साथ साथ चैलेंजिंग जॉब है, आपको काम करने में मज़ा आएगा। तो ये सारी चीज़ें थी जो आपको इस आप सबके साथ शेयर करना था। आप सबके लिए एक अच्छी न्यूज़ है कि हाँ वैकेंसीज आने वाली। जैसे कि पता है कि इसके पहले जो वैकेंसी आई थी दो हज़ार अट्ठारह में आई थी, उसके बाद अब सीधे सीधे फाइव इयर्स के बाद, पाँच साल बाद आ रही है दो हज़ार तेईस में। तो फाइनली कल कॉमर्स मिनिस्टर ने भी बोल दिया है, डी पी आई I T के सेक्रेटरी ने भी बोल दिया है कि हम नौ सौ और लोग हायर करेंगे। तो हो सकता है कि इस रिक्रूटमेंट के, अभी ऑलरेडी रिक्रूटमेंट चल रहा है, इस रिक्रूटमेंट के ख़त्म होने के बाद हो सकता है नया वैकेंसी अनाउंस कर दें, क्योंकि उनको भी रिक्वायरमेंट है। कोई और जानकारी चाहते हैं इस एग्ज़ाम से रिलेटेड किसी भी तरह की inquiry, eligibility, cut off, previous paper, किसी भी तरह की इंक्वायरी चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you very much and thank you for watching.